सोसल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप बहुत तेजी से चल रही है आप इसको देखें इसमें कुछ मज़़ूर टाइप के लोग मज़़ूर किस्म के लोग जो मकान की नीव खोदने के लिए मकान त्यार करने के लिए जब वो नीव को खोद रहे थे फाउंडिस्न के लिए कट्धा कर रहे थे तो उसमें उन्हें एक पत्थर की मूर्टी दिखाई दी जो गंधार कला की है मर्दन या मर्दान नाम की जगे है और यहाँ पर जो ये काले पत्थर हैं बहुत बढ़िया ये मूर्टी लेटी हुई अवस्था में बुद्ध की दिखाई देती है जो गंधार कला की है कुछ लोग इसको तोड़ भी रहे हैं ऐसा एक क्लिप बार बार वाइरल हो रहा है और मुझे किसी ने ये क्लिप जानके भीजी कि आप इसको देखिए जिसने भीजी है मैं उसका मन तब्बै उसके जो मन का रोग है जो मानसिक बीमारी है वो मैं समझ रहा हूँ वो दरसल मुझे से ये कहना चायता है कि देखिए जो लोग ये तोड़ रहे हैं बुद्ध की मूर्टी ये बुद्ध के खिलाफ लोग हैं बुद्ध के अगिंच्ट हैं और ये काम कर रहे हैं और वो चायता है कि मैं इस मूर्टी को देखके खुग पिर्चारिस्त पिरसा दरसल जो लोग मूर्टी तोल रहे हैं, मूर्टी बनाए भी उन्हों नहीं है गंधार कल्या में जितने भी मूर्टी बनी है वो आज के समय का जो पाकिस्तान है, जो अफगानिस्तान है जो कश्मीर का एरिया है, जो इरान का एरिया है वो सारा का सारा एरिया गंधार में गंधर में आता है और वही एरिया की लोगों ने सबसे सुन्दर मूर्तियां बनानी शुरू की और बनाई ये उनी में से एक है क्योंकि समराट असोक के सासनकाल में सभी लोग मूर्तियों का बहुत ज़्यादा प्रिचलन बाद में हुआ और सिला लेखों का प्रिचलन हुआ तो बाद पर मूर्तियां बनती रही और मूर्तियों में लोग अपने बुद्ध को ढूंते रहे तो जो लोग मूर्ति तोल रहे हैं दरसल उनी के ही पूरवजने वो सारी मूर्तियां बनाई हैं वही लोग भगवान बुद्ध की सिक्षाओं से लाब लेते रहे उनकी सिक्षाओं का पलन करते रहे अपने जीवन को बहुत आलिशान बनाते रहे मगर जब भगवान बुद्ध की सिक्षाएं लुप्थ हो गई और उनको पढ़ाने वाले टीचर चले गए तो उनकी जानकारी खतम हो गई उनको ये पता ही नहीं चला कि ये जो मूर्तियां है या यो ये सिक्षा है वो क्या थी और क्या नहीं वो बे सिक्षा के बिना भगवान बुद्ध की जानकारी के जानवर के समान होते चले गए यैसे बिना किसी जानकारी बिना किसी ग्यान के व्यक्ती मुलकुल मूर्ड या मूर्ख या जानवर की तरह होता है फिर जब इसलाम का पदापन हुआ जब मुहम्मद साब की जो वानी थी या मुहम्मद साब की जो बातें थी जब वो आई तो वो बातें उन्हें और भगवान बुद्ध की बातें उनको सिमिलर लगी उन्होंने वो बातें डॉप्ट कर ली और वो बातें मानने लगे मुहम्मद साब के समय में 103 मूर्टियां काबा के अंदर हुआ करती थी जिनको बुद कहते थे वो जो 103 मूर्टियां थी उनको वहां से निकालके फैका और जो बुद परस्ति थी यानि कि जो मूर्तियों के लिए परस्ती थी या मूर्तियों के लिए जो पूजा था या मूर्तियों के लिए जो अनुजाई थे या मूर्तियों के जो भत थे या जो मूर्तियों की पूजा करते थे या मूर्तियों को मानते थे यानि बुद को मानना बुद परस्ती उस बुद परस्ती को बैन कर दिया गया यहां तक कि मुहम्मद साहब की जितनी भी चीजें थी उनको भी हटा दिया गया बाद में लोग चीजों की अन्युआई ना बने यानि मुहम्मद साब की जो चीजे है या उनके इस्तमाल की होई जो चीजे है लोग उनको ना माने लगे उनको ना पूझने लगे जो मुहम्मद साब ने इमान लाने के लिए सच्चाई लाने के लिए सही बातें बताई हैं उनको माने तो भगवान बुद्ध ने कब अपनी मूर्टियां पनी दरसल जो बुद्ध की सिक्षा है और जो मौम्मद की सिक्षा है और जो ईसा मसी की सिक्षा है तीनों की सिक्षा एक ही है और तीनों ही ने किसी ने भी यह नहीं कहा कि मूर्टि को या बुद्ध को या इस्टेचू को या आइडॉल को बनाना है या उसकी बात माननी है या उसको पूझना है और जो हम बता के जा रहे हैं इसको नहीं मानना है और बताने वाले के सब चीज़ों को मानना है पूझना है मगर जो जानकर दिया है उसे नहीं मानना है यानि आप कपड़े को मानोगे उसके जूते को मानोगे उसके बाल को मानोगे उसके चेहरे को मानोगे वो कैसे बैठा उठा इसको तो मानो इसको कहते हैं बुद्ध परस्ती इसको कहते हैं आइडल वर्शिक इसको कहते हैं मूर्ति पूजा इसको कहते हैं जो जी चीजे हैं वस्तु पूजा तो पत्थर पूजा वस्तु पूजा किसी भी जो संत है चाए वो इसा मसी है चाए बुद्ध है चाए वो मुहम्मत पैगंबर है उन्होंने नहीं आरम की नहीं कहा कहीं एक सब्द भी आपको नहीं मिलेगा कि किसी इन तीनों मैंसे किसी में भी कहा हो कि मूर्टी बनाना और मूर्टी को मानना बातों को मत मानना तो जो लोग मूर्टियां बना रहे हैं और जो लोग मूर्टियों को पूझ रहे हैं वो तरसल संथ की बातों को जानते तो है नहीं इसलिए मूर्टी को तोड़ना क्या, मूर्टी को बनाना क्या, मूर्टी को लगाना क्या, मूर्टी को पूजना क्या, पत्थर को क्या बनाना, पत्थर को क्या पूजना, पत्थर को क्या रखना काबा से इसलिए 103 जो पत्थर की बुद्ध थे उनको निकाल दिया और बुद्ध परस्ती बैन हो गई ये बात की करानी है क्योंकि बुद्ध के समय अगर मूर्टिया होती तो वो भी सायद बैन कर देते क्योंकि बुद्ध के समय तक तो कोई धातू बगर एतनी खास थी नहीं तो छीलने चलने का काईकन था नहीं तो पत्थर को छीलने कैसे इसलिए वहाँ इस्तू बना करते थे इस्तू यादगार के लिए कि यहां हमारे एक संत रहे हैं यह कैसे थे वो तो आपको दिखाई देंगे नहीं क्योंकि यह सिर्फ एक इस्मारक है इस्मारक मतलब इस्मारती का जो चीज बनी होई है वो है तो जो मूर्ती तोड़ रहा है उससे बुद्ध के अनुयायों पे लेसमातवी फरक नहीं पढ़ने वाला है कोई मूर्ती बनाए उससे भी फरक नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि बुद्ध का कोई भी अनुयायी बुद्ध परस्त नहीं है वो मूर्ती पुजा नहीं करता है जो मूर्ती पुजा करता है या बुद्ध परस्त है वो कहीं भी इस बात को सिद्ध नहीं कर सकता कि भगवान बुद्ध नहीं मूर्ती पूजा के लिए या बुद्ध परस्ती के लिए या आइडोल के लिए कहा गया है जब ये भगवान बुद्ध नहीं कहा ही नहीं उस समय कोई मूर्ती नहीं बाद में नहीं कहा इसलिए उनका होना या ना होना कोई फरक नहीं पड़ता किसी बच्चे को ये समझाने के लिए कि देखो बुद्ध कैसे विपस्ना साद्रा में बैठके सच्चाई को खोज रहे है किसी बच्चे को ये दिखाना के देखो कैसे कोई एक क्रॉस है इस cross पे एक सच्चे आदमी को टांगा गया मारा गया, इस cross का respect करो किसी बच्चे को कहानी के रूप में यह समझाना कि देखो, हात अगर ऐसे अठेगा तो क्या मतलब है ऐसे होगा तो क्या मतलब है इसका मूर्टी बना के समझाना इसका मतलब अलग है बर किसी बच्चे को ये कहना है कि तुम दोनों हाथ चोड़ के और अपने आख बंगर के और जुक जाओ इसके पैरों में बस तुम्हारा काम हो गया ये गलत है दरसल इसलिए बुद्ध परस्ति का अंदभक्ति का विरूध किया जाता है इसी विरूध को वो जो लोग हैं अ कोई भी मूर्ति होगी वो उससे डरते हैं उससे घवराते हैं क्योंकि व्यक्ति इनकी परस्ति ना करना सुरू कर दे हुमन को ना भूल जाए बातों को ना भूल जाए संत को ना भूल जाए इसलिए तोड़ देते हैं इसलिए तोड़ी गई है इसलिए तोड़ देनी ठीक बी है और बनाने भी ठीक हैं क्योंकि अगर बच्चे याद लाना है मगर जो समजदार है जो जानकार है उसे मूर्ती के होने से या ना होने से लेश्मातवी फर्क नहीं प Väगवान बुद्भन न क्या कहा मुझको देखना हो तो धम्म को देखना धम क्या है धम वो है जो सच्चा ही लेके आता है जो इमान लेके आता है जो टुथ फुल लेके आता है वो धम है तो उन्होंने कब कहा कि जब मुझे देखना हो तो मेरी मूर्ती बना के देख लेना उन्होंने कब कहा कि मेरे जैसी मूर्ती है कोई नहीं जानता कि भगवान ब बाकी टीका टिपड़ी हैं भासे हैं लोगों ने अपने हिसाब से कालपनिक बना के गड़ी हुई हैं लोग उसको मान लेते हैं क्योंकि वो भी पाली में ही लिख दी हैं वो सब गलत हैं वो किसी भी हालत में जो अलार कलाम कर सुथ भगवान बुद्ध ने चेक एन बेलेंस अगुमसाभ जैसा संत्क कभी भी यह नहीं कहेगा कि तुम मेरा फोटू लेके गुमो तुम मेरी मूटी बनाओ तुम मेरी पूजा करो तुम मेरे पथर की बड़े-बड़े जलान नयास बनाओ मेरे आले बनाओ वो हमेंसा ये कहता है सच्चाई प्याना है, इमान ही जिन्दगी है सच्चाई इंदगी है trustfulness जिन्दगी है और यही सब कुछ है यानि वो सब कुछ इसी को बताते है इसलिए जिसने भी ये भेजा है मेरे पास मैं वो नहीं जानता कि भगवान बुद्ध की अनुयाईयों को और अगर कोई सच में इमान वाला है यानि मुसलल इमान वाला है इमान वाला है या सच में कोई ईसा मसी की बात को मानने वाला है तो वो कभी नहीं इन से घबराता वो कभी नहीं इन से डरता उसे फरक नहीं पड़ता है कि कोई आदमी कितना भी उनको लड़ाए वो नहीं लड़ते उनको लड़ने की आवशक्ता भी नहीं है भगवान बुद्ध की मूर्ती तोड़ी तो ना बुद्ध को फरक पड़ता है ना उनकी अनुजयाई को फरक पड़ता है वो बनाई तो भी फरक नहीं पड़ता है वो पत्थर है पत्थर की मूर्ती कभी भी बनाई जा सकती है और मूर्ती को पत्थर में कभी भी बदला जा सकता है जिसका विचार खराब होता है उसकी लाख मूर्ती बना लो वो कभी नहीं रुकेगी और जिसका विचार अच्छा होता है, मनुस्यक के कल्जान के लिए होता है, उसकी मूर्ती बनाओ या ना ना बनाओ, वो हमेसा रहता है बहुत सारी दुन्या के अंदर ऐसी लोग हैं, जीवित लोग हैं, जिनके विचार आज के समय में खराब से दो रहे हैं और जगे जगे से खबर आ रही है कि फलाने आदमी की मूर्टी तोर दी, फलाने आदमी का गिरा दिया, फलाने आदमी को मार दिया क्योंकि जहरीले विचार ज्यादा दिन नहीं चलते, जहरीले विचारों की मूर्टियां तोटती ही तोटती है इनकी मूर्टी हर एक व्यक्ति के दिल में इस्थापित होती है इनका अगर अनुयाई सच्चा होगा जो इनकी बात को मानता है तो उसे फ़र्ट नहीं पड़ता और इनका अगर अंदभक्त होगा तो वो कोई मूर्टी तूरता हुआ देखेगा या कोई किसी ने कुछ देखा कोई किताब का पननाफाड़ा या किताब को दबा दिया या कहीं गाली बगदी या गलोच कर दी तो वो बेकल, कमअकल क्योंकि संतर हैं तो कहानी लड़ो उसके लिए वो लड़ना शुरू कर देगा यानि संतर नहीं कह रहा है एक भी संत ने दुनिया में ये नहीं कहा कि कोई मुझे गाली बखे तो तुम जाके लड़ना एक घटना नहीं है ऐसी पूरी दुनिया में लोगों खुदी अपने आपको भक्त बनके अपने आपको चेला बनके लड़ने मनने के लिए त्यार हो जाते हैं कब किस ने कहा कि मैं अगर मुझे कोई गाली दे तो तुम जाके लड़ना कोई एक भी उधर्ण ऐसा है नहीं महम्मद ने बुद्ध ने ईसा ने कब बताया कि पत्थरों की मूर्ती बनाना फिर उनको पूझना और फिर आपस में लड़ना यानी जिसके दिमाग पे पत्थर पड़ गए हैं वही एक काम करेगा कि उस पत्थर में से पहले एक मूर्ती निकालेगा फिर उसको सब कुछ मानेगा और फिर दूसी मूर्ती से जाके लड़ेगा और मूर्ती वालों से लड़ेगा मगर संत ने आज तक कभी नहीं का कि तुम पत्थर में से मूर्ती निकालना और फिर आपस में से लड़ना या तुम हमारी मूर्ती बनाना या कोई अगर हमें गाली बके तो तुम जाके खड़े हो जाना हमारे तिमारदार और हमारे वकील बनके कि देखो संत मैं तुम्हें मानता हूँ इसने तुम्हें गाली बकिये तो मैं लड़ूंगा अरे संत ने तो कहा नहीं तू जाके क्यों लड़ रहा है महां जाके कहीं कोई संत लिखके गया हो बता के गया हो कि जब कोई मुझे गाली बकिये जब कोई ये कहे कि मैं संत को नहीं मानता हूँ तो तू जाके लड़ना खामे काहीं लड़ रहा है खामे काहीं जहर को फेला रहा है खामे काहीं संत की वानी को खराब कर रहा है संत के नाम पर संत को और बदराम कर रहा है मलग खुदो तो नलायक है ही संत को ओला पिटे में ले रहा है तो संतों को छोड़ तो कम से कम जिसने भी ये वीडियो भेजा है उसका मन अच्छा नहीं है क्योंकि वीडियो ना भेजता तो अच्छा था कोई अच्छी बात इसमें है नहीं तोड़ फोड चलता रहाता है जो वो भेज रहा है लड़ाने बढ़ाने के लिए है इसलिए मेरा निवेदन सबसे यह है कि जिन जिन लोगों ने भी ये क्लिप देखी है वो इस वीडियो को आगे भेजें दरसल भगवान बुद्ध हैं या इसा मसी हैं या मुहमद साव हैं इन्होंने प्यार ही फैलाया है प्यार करोना ही फैलाई है इसके अलाबा अगर कोई चीज जहरिली है तो वो बाहर से बन के आई है थोपी गई है उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा नाहीं ऐसा करने के लिए कहा है प्यार से रहिए प्यार को बढ़ाईए मूत्यों में पत्थरों में कहीं कुछ नी रखा मनुष्ये इनको हजार बना सकता है हजार बार तोड़ सकता है पत्थरों का तूटना, पत्थरों का बनना चलता फिरता रहता है समराट असोग ने 84 जार पत्थर बनवाई किताब बनवाई लोगों ने तोड़ भी फिर बने लगी है फिर कोई आएगा फिर तूट जाएंगी यह तो सरकल है चलता रहता है इससे निए निग घुराना है मगर उनकी जो बात है संतों की बात है उसको मानना है प्यार को फैलाना है प्यार बांडते वे चलना है धन्यवाद तीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर तीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकत हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंटरी कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो च इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं, उन बातों को हम सर्ल भासा में, आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं। धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना सभी देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है। धम सरेन गच्छामूं। संगं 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 सरेन गच्छामूं।